कल होने जा रहे अविश्वास प्रस्ताव पर वोटिंग के लिए बहुत बड़ी खबर आ रही है कि शिवसेना ने अविश्वास प्रस्ताव के खिलाफ वोटिंग करने का फैसला किया और ये मोदी सरकार के लिए बहुत बड़ी जीत है, क्योंकि एनडीए का सबसे बड़ा सहयोगी दल एक तरह से शिवसेना है और महाराष्ट्र में जिस तरह से udhav thakre हमेशा से अपने विरोधी बयानों के लिए जाने जाते हैं, हमेशा वो विरोध करते रहे हैं। आज जब अमित शाह ने udhav thakre को कॉल किया, उसके बाद पार्टी ने व्हिप जारी कर दिया और अविश्वास प्रस्ताव के खिलाफ वोट करने का व्हिप जारी कर दिया है और सारे सांसदों को कल उपस्थित रहने के लिए उनको आदेश दे दिया गया है और शिवसेना के 18 सांसद हैं और इस तरीके से Congress अपने ही बुनी हुई जाल में फंस चुकी है। जो TDP ने, जो तेलुगु देशम पार्टी ने अविश्वास प्रस्ताव लिया, उस पर उनको बुरी तरह मुंह की खानी पड़ रही है, क्योंकि BJP के खिलाफ खुल के बोलते थे, शत्रुघ्न सिन्हा हो या और सारे, वो सारे अब BJP के साथ आ गए हैं और ये मोदी सरकार के लिए बहुत बड़ी जीत है, क्योंकि अब Congress अपने ही जाल में इसलिए फंसी है कि अब जब अविश्वास प्रस्ताव पर वोटिंग के पहले जब डिस्कशन होगा, जब प्रधानमंत्री की स्पीच होगी, तब वहाँ पर विरोधियों को वो जमकर घेरेंगे। तो ये मौका दिया है Congress पार्टी ने अपने गलत नीतियों के कारण कि उन्होंने ऐसा कदम उठाया कि अविश्वास प्रस्ताव के समर्थन में जो उन्होंने अपनी चाल चली, उसी चाल में वो फंस गए हैं। तो शिवसेना ने BJP को ये बहुत बड़ी राहत की खबर दी है कि एनडीए का सबसे बड़ा सहयोगी शिवसेना अब प्रधानमंत्री Modi और एनडीए सरकार के साथ रहेगा। Congress सोच रही थी कि शिवसेना और एनडीए में दरार डाली जाए, उसमें वो कामयाब नहीं हुए। एकमात्र फ़ोन कॉल अमित शाह ने किया और उसके बाद बात बन गई और पार्टी ने ये व्हिप जारी कर दिया है। तो अब Congress क्या करेगी, ये कल सबकी नज़र कल Parliament में रहेगी। Parliament में किस तरीके से प्रधानमंत्री Congress और विरोधी पार्टियों को घेरते हैं, ये सबकी नज़र रहेगी।